नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का इस चैनल में। तो दोस्तों, Weekly Current Affairs में आज हम लोग 27 August से लेकर 2 September 2023 तक के जितने भी Current Affairs बन सकते हैं उन सभी चीज़ों को कंपाइल किया हुआ यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं दोस्तों। और ये वीडियो जो है ये Weekly Current Affairs का ये अगला वीडियो है जो कि तैंतीसवां वीडियो है। जिन लोगों को इसके पिछले के वीडियोस देखना हो वो जाके देख सकते हैं, Weekly Current Affairs करके प्लेलिस्ट बना हुआ है दोस्तों। तो वीडियो को पूरा देखें और जो लोग इस चैनल में नए हैं, जो लोग अभी तक इस चैनल को Subscribe नहीं किए हुए हैं, वो ज़रूर से ज़रूर Subscribe करें। तो चलिए दोस्तों जानते हैं, आज काफ़ी सारी चीज़ें यहाँ पर आपको जानने को मिलेगी। तो चलिए जानते हैं Current Affairs को। विश्व एथलेटिक्स चैंपियनशिप 2023 का ये आयोजन किया गया था, जो कि ये हंगरी बुदापेस्ट में इसका आयोजन किया गया था। और इस आयोजन में दोस्तों हमारे देश के जो भाला फेंक एथलीट हैं, जिनका नाम है नीरज चोपड़ा, उनके द्वारा स्वर्ण पदक जीता गया और ये पहले भारतीय एथलीट बनकर ये इतिहास रच दिए हैं, ये स्वर्ण पदक ये जीत के। और इनके द्वारा जो भाला फेंका गया ये अट्ठासी पॉइंट आठ सात मीटर का ये भाला, मतलब इतने दूरी तक इनके द्वारा भाला फेंका गया है। अब ये जो हैं पाकिस्तानी एथलीट जिनका नाम है अरशद नदीम, इनके द्वारा रजत पदक जीता गया और स्वर्ण पदक जो है ये नीरज चोपड़ा के द्वारा जीता गया। मतलब भारत पाकिस्तान टाइप का यहाँ पर कुछ मैच चल रहा था जिसमें पाकिस्तान ये रजत पदक जीता है। और अगर तीसरे स्थान पर देखा जाए तो ये चेक गणराज्य के जैकब वाल्ड वाल्ड वाल्डेटज जो जीत हैं, जिनके द्वारा ये तीसरे स्थान पे, मतलब इसको बोलते हैं कांस्य पदक जो है इनको मिला होगा दोस्तों। तो ये सभी चीज़ें हैं जो विश्व एथलेटिक्स चैंपियनशिप 2023 से रिलेटेड है। अब जान लेते हैं नीरज चोपड़ा जी के द्वारा और भी जितने इतिहास रचे गए हैं जिनमें इनके द्वारा जीत हासिल किया गया है वो भी जान लेते हैं दोस्तों। तो इनके द्वारा दोस्तों पांच सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन किए गए हैं, जैसे कि स्टॉकहोम डायमंड लीग 2022 को हुआ था, इसमें इनके द्वारा 89.94 मीटर तक इनके द्वारा भाला फेंका गया था। उसके बाद पावो नुर्मी गेम्स जो कि फिनलैंड में आयोजन किया गया था और ये भी 2022 में हुआ था, इसमें दोस्तों 89.30 मीटर तक इनके द्वारा भाला फेंका गया था। नेक्स्ट है लुसाने डायमंड लीग जो कि 2022 में आयोजन किया गया था, इसमें 89.08 मीटर इनके द्वारा फेंका गया था। अब है वर्ल्ड एथलेटिक्स चैंपियनशिप 2023, इसमें दोस्तों इनके द्वारा 88.77 मीटर का फेंका गया। और दोहा डायमंड लीग जो हुआ था, लीग जो हुआ था ये 2023 में, इसमें इनके द्वारा 88.67 मीटर तक का भाला फेंका गया था। तो दोस्तों ये काफ़ी चर्चित व्यक्ति हैं, इनसे रिलेटेड प्रश्न आने वाले एग्जामों में बन सकता है। जितने भी SSC, railway या फिर स्टेट पीसीएस के जितने भी एग्जाम्स हैं उन सभी एग्जामों में आपको यहाँ से प्रश्न देखने को मिलेंगे दोस्तों।
अब नेक्स्ट जानते हैं, अगले Current Affairs की ओर बढ़ते हैं। अगला Current Affairs है लिक्टेंस्टीन का अगला भारतीय राजदूत ये नियुक्त किए गए हैं, जो कि ये मृदुल कुमार जी को नियुक्त किया गया है लिक्टेंस्टीन का अगला भारतीय राजदूत। और ये जो दोस्तों ये वर्तमान में अगर देखा जाए तो ये स्विट्जरलैंड में भारत के राजदूत के रूप में ये कार्यरत हैं। अब इनको वहाँ से ट्रांसफ़र करके लिक्टेंस्टीन में भेजा जा रहा है। और ये जो है ये उन्नीस सौ बानवे बैच के ये आईएफएस अधिकारी हैं, मतलब भारतीय विदेश सेवा अधिकारी ये रह चुके हैं। अब लिक्टेंस्टीन का अगर कैपिटल देखा जाए, राजधानी देखा जाए तो ये वाडूज में सिचुएटेड है। अब इसको एक बार मैप में देख लेते हैं। ये रहा लिक्टेंस्टीन और इसकी कैपिटल जो है वाडूज है। और इसके अगल बगल के जो कंट्री हैं स्विट्जरलैंड, जर्मनी या ऑस्ट्रिया, ये सभी कंट्री जो इसके आसपास में देखने को मिलती है दोस्तों। अब नेक्स्ट जानते हैं जो अगला Current Affair है, इंडिया स्मार्ट सिटीज अवार्ड 2022 ये दिया गया है, जो कि ये आवासन और शहरी कार्य मंत्रालय महुआ द्वारा ये प्रदान किया गया है, जो कि इसमें टोटल छियासठ विजेताओं को इसमें सम्मानित किया गया है। और इसमें अगर देखा जाए तो राष्ट्रीय स्मार्ट सिटी पुरस्कार जो है ये इंदौर को दिया गया है। और अगर राज्य में देखा जाए तो ये मध्य प्रदेश और चंडीगढ़ को इसमें शीर्ष स्थान प्रदान किया गया है दोस्तों। अब इसमें अगर और भी देखा जाए तो पुरस्कार पाने वाले जो राज्य हैं मध्य प्रदेश है, उसके बाद तमिलनाडु, उसके बाद राजस्थान है। और जो केंद्र शासित प्रदेश अगर देखा जाए इसमें तो ये चंडीगढ़ को दिया गया है। और अगर नॉर्थ ईस्ट स्टेट में देखा जाए, पूर्वोत्तर क्षेत्र के जो राज्य अगर देखा जाए तो इसमें कोहिमा, नामची के जोनल सिटी को स्मार्ट सिटी मतलब जोनल स्मार्ट सिटी पुरस्कार इन दोनों को दिया गया है। तो ये सभी चीज़ें हैं जो स्मार्ट सिटीज़, जो इंडिया स्मार्ट सिटीज़ अवार्ड दिया गया है, ये 2022 का अवार्ड है जो इस साल दिया गया है। इससे रिलेटेड और भी जो श्रेणियों में दिया गया है ये पुरस्कार उसे भी जान लेते हैं। जैसे कि पर्यावरण को बेहतर बनाने के प्रयासों के संदर्भ में कोयम्बटूर को दिया गया है शीर्ष स्थान पे। संस्कृति और एकीकृत काम कमान और नियंत्रण केंद्रीय श्रेणी के लिए अहमदाबाद को दिया गया है। अर्थव्यवस्था के लिए जबलपुर को दिया गया है। शासन व्यवस्था और मोबिलिटी के लिए चंडीगढ़ को दिया गया है। स्वच्छता, जल और शहरी पर्यावरण के लिए इंदौर को दिया गया है और सामाजिक पहलुओं के लिए वडोदरा को दिया गया है। ऐसे ही इनोवेटिव आइडिया श्रेणी के लिए हुबली धारवाड़ को दिया गया है और कोविड इनोवेशन श्रेणी के लिए सूरत को दिया गया है। तो दोस्तों यहाँ से आपको काफ़ी प्रश्न बन सकते हैं आने वाले एग्जाम में। SSC के जितने भी एग्जाम हैं, M C, M T S, C G L, G D, उन सभी एग्जामों में आपको यहाँ से प्रश्न देखने को मिलेंगे। अब नेक्स्ट जानते हैं अगला पॉइंट से, जो कि कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स इसमें डाले गए हैं। चंद्रयान थ्री से ये रिलेटेड है। हालांकि मैंने चंद्रयान थ्री का एक सेपरेट वीडियो मैंने बना के डाला हुआ है, उसमें मैं ये सभी चीज़ों को मेंशन किया हुआ है, लेकिन एक बार फिर से मेंशन कर देता हूँ क्योंकि ये Current Affairs का ये पार्ट है, इसीलिए इसमें इसको इंक्लूड किया गया है। तो दोस्तों चंद्रयान थ्री जहाँ पर लैंड किया है चंद्रमा की सतह पर, उस जगह को शिव शक्ति पॉइंट नाम रखा गया है। और चंद्रयान टू जहाँ पर क्रैश किया था किया था उस सतह को तिरंगा नाम रखा गया, तिरंगा पॉइंट उस जगह का नाम रखा गया है। और हमारे देश के प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी के द्वारा ये नेशनल स्पेस डे की घोषणा की गई है, जो कि अब से प्रत्येक साल 23 अगस्त को मनाया जाएगा नेशनल स्पेस डे हमारे देश में। तो ये सभी चीज़ें हैं जो कि आने वाले एग्जामों में देखने को मिलेंगे। अब नेक्स्ट जानते हैं जो कि असम में चार नए जिले बनाए जा रहे हैं, जो कि ये वहाँ के मुख्यमंत्री हैं जिनका नाम है हेमंत बिस्व शर्मा, उनके द्वारा ये घोषणा किया गया है, जो कि ये चार जो जिले बनेंगे ये बजाली, विश्वनाथ, होजाई और तामुलपुर, ये चारों जिले जो है नए जिले असम में बनाए जाएंगे। तो ये असम का जो पीसीएस एग्जाम होगा उन सभी के लिए ये काफ़ी इंपॉर्टेंट होगी। अब नेक्स्ट जानते हैं social entrepreneurship preneur of year award, जो कि ये चौदहवां संस्करण था और ये दिया गया है सुचिन बजाज जी को ये दिया गया है, जो कि ये उजाला सिग्नस हेल्थ केयर के ये हैं जिनका नाम है सुचिन बजाज, और इन्हीं को दिया गया है सोशल एंटरप्रेन्योर ऑफ ईयर का अवार्ड। और ये जो है ये जुबे ये जो अवार्ड दिया गया है ये जुबिलेंट भारतीय फाउंडेशन और Schwab foundation for social entrepreneurship के द्वारा ये पुरस्कार दिया गया है दोस्तों। अब ये जो पुरस्कार है ये अमिताभ कांत के द्वारा ये प्रदान किया गया है। तो ये सभी चीज़ें हैं जो इनसे रिलेटेड हैं। अब नेक्स्ट जानते हैं जो कि ये राष्ट्रीय शिक्षक पुरस्कार 2023 की ये घोषणा की गई है, जो कि ये जो पुरस्कार जो है ये हमारे देश के राष्ट्रपति श्रीमती द्रौपदी मुर्मू जी के द्वारा ये 5 सितंबर को दिल्ली में ये प्रदान किया जाएगा, जिसमें दोस्तों देश के विभिन्न विभिन्न जिलों से 50 शिक्षकों को चयन किया गया है और ये पुरस्कार दिया जाएगा। और ये अगर देखा जाए हमारे झारखंड राज्य के दो शिक्षकों को चयन किया गया है, जिसमें से देखा जाए तो सैनिक स्कूल तिलैया के शिक्षक जिनका नाम है मनोरंजन पाठक और चतरा स्थित दीवान खाना मध्य विद्यालय जिन जिसके शिक्षक हैं मोहम्मद एजाजुल हक, इन दोनों को दिया जाएगा राष्ट्रीय शिक्षक पुरस्कार 2023 का अवार्ड। हालांकि इसकी पूरे लिस्ट इसमें डाला हुआ है, तो चलिए जान लेते हैं जितने भी स्टेट हैं उन सभी को भी जानना काफ़ी ज़रूरी है। जैसे कि सत्यपाल सिंह को देखा जाए तो ये हरियाणा के टीचर हैं, विजय कुमार ये हिमाचल प्रदेश के टीचर हैं, अमृतपाल सिंह ये पंजाब के, आरती कुनुंगो ये दिल्ली की है और दौलत सिंह गासानी ये उत्तराखंड की है, उत्तराखंड का है जो इसको ये दिया जाएगा नेशनल अवार्ड टू टीचर्स। और भी हैं जैसे कि संजय कुमार जी को चंडीगढ़ की, के जो ये टीचर हैं, आशा रानी सुमन राजस्थान की, शीला असोपा ये भी राजस्थान की है, और भी जो हैं दादर नागर हवेली एंड दमन दीव के जो हैं श्याम सुंदर रामचंद कनचंद खान चंदानी ये इनका नाम है जिनको दिया जाएगा। अविनाश मुर, मुर, मुरलीधर पारखे जी को गोवा जो कि गोवा के हैं, दीपक जेठालाल मोटा जो कि गुजरात के हैं और डॉक्टर सीताबेन निकेश चंद्रा फुलवाला, जिन जो कि ये भी गुजरात की टीचर हैं। तो ये सभी चीज़ें हैं जो यहाँ से रिलेटेड है। हालांकि मैं ये पूरा चार्ट ये इसमें डाला हुआ हूँ, तो जो ये जो पीडीएफ है दोस्तों वो आपको मिल जाएगी, वहाँ से आप इसको रीड कर सकते हैं। अपने अपने जो भी स्टेट के हैं वहाँ से आप देख सकते हैं कि आपके स्टेट के कौन-कौन टीचर को दिया गया है, क्योंकि ये आने वाले एग्जाम में स्टेट पीसीएस में ये खास करके यहाँ से प्रश्न आपको देखने को मिलेंगे। तो चलिए जानते हैं और नेक्स्ट जानते हैं। ये आप वीडियो को पॉज कर करके आप इसको एक बार रीड कर सकते हैं कि कहाँ कहाँ के टीचर को दिया गया है दोस्तों। अगला जो Current Affairs है कि इंडियन ऑयल का ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया गया है, जो कि ये संजीव कपूर जी को नियुक्त किया गया है। इंडियन ऑयल का जो एक्स्ट्रा जेट एलपीजी ब्रांड जो है इनके मतलब ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किए गए हैं। और ये जो संजीव कपूर जो हैं ये 2017 में ये चौथे भारतीय राष्ट्र सम्मान इनको पद्मश्री से सम्मानित किया जा चुका है, जिनको अब ये इंडियन ऑयल का ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया जा चुका है। अब नेक्स्ट जानते हैं आईबीएसए वर्ल्ड गेम 2023 का ये आयोजन किया गया था, जिसमें अगर देखा जाए तो भारतीय महिला ब्लाइंड क्रिकेट टीम की जो ये इनके द्वारा स्वर्ण पदक जीता गया। मतलब इंडियन वुमेन जो ब्लाइंड क्रिकेट टीम है उनके द्वारा स्वर्ण पदक जीता गया है। अगर इसका फुल फॉर्म अगर देखा जाए तो इंटरनेशनल ब्लाइंड स्पोर्ट्स फेडरेशन के द्वारा ये आयोजन किया जाता है, जिसमें मतलब जो अंधे लोग होते हैं उन सभी के बीच ये खेल का आयोजन किया जाता है। और ये जो हमारे देश के जो महिला जो क्रिकेट टीम है, जो ब्लाइंड महिला क्रिकेट टीम है, उनके द्वारा फाइनल में ऑस्ट्रेलिया को 9 विकेटों से हराकर ये स्वर्ण पदक जीता गया है दोस्तों। तो ये भी ध्यान में रखें। अब नेक्स्ट जानते हैं अगला जो है बी डब्ल्यू एफ विश्व चैंपियनशिप 2023 का आयोजन किया गया था, जो कि इसका आयोजन अगर देखा जाए तो ये डेनमार्क के कोपेनहेगन में इसका आयोजन किया गया था। और इसमें जो है हमारे देश के जो एच एस प्रणय जी हैं उनके द्वारा कांस्य पदक इसमें जीता गया है। और ये जो है world number two quarter excellence को हराकर ये भारत के लिए कांस्य पदक ये मतलब इससे हार कर सॉरी हराकर ये कांस्य पदक इनके द्वारा जीता गया है। और अभी देखा जाए तो जो एच एस प्रणय जी हैं ये सातवें नंबर पे ये आ रहे हैं और भारत में टूर्नामेंट में एक स्वर्ण, एक रजत और नौ कांस्य पदक जीता गया है अभी तक। तो ये सभी चीज़ें हैं जो बी डब्ल्यू एफ विश्व चैंपियनशिप से ये रिलेटेड है, मतलब बैडमिंटन यहाँ पर खेला जाता है दोस्तों। नेक्स्ट है पाकिस्तान में भारतीय उच्चायोग नियुक्त की गई है, जो कि ये गीता श्री गीतिका श्रीवास्तव जी को नियुक्त किया गया है। और ये हमारे देश से जाने वाली ये पहली महिला है जिनको पाकिस्तान में उच्च आयोग के रूप में इनको नियुक्त किया गया है। और ये जो है ये 2005 बैच की ये आईएफएस अधिकारी ये रह चुके हैं, जो कि इनके द्वारा अब स्थान लिया जाएगा। मतलब इससे पहले जो थे ये डॉक्टर एम सुरेश कुमार जी जो पाकिस्तान में भारत के उच्चायोग के रूप में ये स्थापित थे, अब इनका स्थान ये गीतिका श्रीवास्तव जी लेंगी। तो ये ध्यान में रखें, ये हैं गीतिका श्रीवास्तव जो अब पाकिस्तान में भारत के उच्चायोग का कमान ये संभाल रही है। अगला है भारत का पहला सोलर रूफ साइकिलिंग ट्रैक का निर्माण किया गया है, जो कि ये हैदराबाद में इनका निर्माण किया गया है दोस्तों। ये कुछ यहाँ पर साइकिलिंग ट्रैक है जिसके ऊपर सोलर मतलब सोलर रूफ साइकिलिंग ट्रैक का निर्माण किया गया है। इसके ऊपर सोलर पैनल बैठाए गए हैं जहाँ पर बिजली उत्पादन होगी, जो कि इसकी लंबाई अगर देखा जाए तो ये टोटल मतलब ये तेईस किलोमीटर तक ये लंबा है, जिसमें तीन लेन ट्रैक का इसमें निर्माण किया गया है। और इसमें अगर देखा जाए तो नानकर करागुड्डा से तेलंगाना राज्य पुलिस अकादमी तक ये 8.5 किलोमीटर है और कोल्लूरू कोल्लूर से नरसिंगी तक ये 14.5 किलोमीटर तक ये लंबाई है। तो ये सभी चीज़ें हैं जो भारत का पहला सोलर रूफ साइकिलिंग ट्रैक ये हैदराबाद में स्थित है, ये बस इतना ध्यान में रखें। अगला जानते हैं जो कि दुनिया का पहला 100% इथेनॉल ईंधन वाला कार जो है दोस्तों हमारे देश में ये लॉन्च किया गया है। और ये हमारे देश के जो सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्री हैं नितिन गडकरी, उनके द्वारा ये नई दिल्ली में ये कार को लॉन्च किया गया है, जो कि 100% इथेनॉल ईंधन से ये कार चलने वाली है। ये पेट्रोल से नहीं चलेगी, ना ही डीजल से, ये इथेनॉल से चलने वाली ये कार है। अगला जानते हैं थिरुओनम, ये जो एक पर्व है ये केरल में ये मनाया जा रहा है थिरुओनम, जिसमें दोस्तों ओनम केरल का ये फसल उत्सव, समृद्धि, धर्मनिरपेक्षता और सद्भाव का प्रतीक ये माना जाता है, जो कि ये केरल में मनाया जाता है। अगला है दोस्तों ईटी लीडरशिप एक्सिस एक्सीलेंस अवार्ड दिया गया, जो कि ये परमीत सिंह सूद जी को ये दिया गया है ईटी लीडरशिप एक्सीलेंस अवार्ड। और ये जो अवार्ड है ये दिया गया है ऑटोमोबाइल पार्ट्स के निर्माण में उत्कृष्टता के लिए, इनको मतलब इस काम में इनकी जो पहुंच है उसके लिए इनको दिया गया है। अब ये जो परमीत सिंह सूद जी हैं ये क्लाइमैक्स ओवरसीज प्राइवेट लिमिटेड के ये प्रबंध निदेशक है, जिनको ये अवार्ड दिया गया है। इनसे रिलेटेड एक और अवार्ड दिया गया जैसे कि emerging developer of the year 2023 का अवार्ड जो है ये एटीएस होम क्राफ्ट को ये दिया गया है। और इसका आयोजन अगर देखा जाए तो ये नई दिल्ली के होटल द ग्रैंड में इसका आयोजन किया गया था, जहां पर ये सभी जो अवार्ड्स हैं ये दिया गया है। और ये जो अवार्ड है ये दिल्ली के भाजपा अध्यक्ष वीरेंद्र सचदेवा तथा प्रसिद्ध बॉलीवुड अभिनेत्री राकुल प्रीत सिंह जी के द्वारा ये अवार्ड प्रदान किया गया है। नेक्स्ट Current Affairs जानते हैं। अगला है मिस वर्ल्ड 2023 का जो आयोजन जो है दोस्तों ये हमारे देश भारत के जम्मू कश्मीर में इसका आयोजन किया जाएगा, जो कि इस साल का जो मतलब आयोजन है ये इकहत्तरवां संस्करण होगा, जो कि जम्मू कश्मीर के अंदर ये इसका आयोजन किया जाएगा। दिसंबर के लगभग में ये आयोजन किया जाएगा। और इसके जो सीईओ है मिस वर्ल्ड की सीईओ जूलिया एरिक मोरेली ने इन, इसकी घोषणा कर दी है कि इस साल की जो मिस वर्ल्ड का जो आयोजन है ये जम्मू कश्मीर में इसका आयोजन किया जाएगा दोस्तों। तो ये ध्यान में रखें, अब जब आयोजन होगा उस टाइम भी देखा जाएगा कि कौन विजेता रहेगी।
अगला है मिस अर्थ इंडिया 2023 का आयोजन किया गया था, जो कि ये नई दिल्ली में आयोजन किया गया था। इसमें जयपुर राजस्थान की जो 20 वर्षीय छात्रा नर्तकी और ताइक्वांडो खिलाड़ी हैं जिसका नाम है प्रिया सेन के द्वारा ये खिताब जीता गया है मिस अर्थ इंडिया 2023 का खिताब। तो इनका नाम ध्यान में रखें। अब इसमें और भी जो खिताब दिए गए हैं जैसे कि मिस अर्थ इंडिया 2023 ये प्रिया सेन को दिया गया है, मिस इंटरनेशनल इंडिया 2023 ये परवीना अंजना जी को दिया गया है और मिस अर्थ रनर जब जो रनर अप रही थी ये तेजस्विनी श्रीवास्तव जी रही थी और मिस इंटरनेशनल का रनर अप मतलब जो मिस इंटरनेशनल इंडिया 2023 इसके बाद जो जिन जो जिनको ये पदक मिला उनका नाम है पेमा भूटिया, इनको दिया गया था। और अगर 2022 का अगर देखा जाए तो 2022 में मिस अर्थ इंडिया जो बनी थी ये वंशिका परमार जी को दिया गया था और global miss miss global India 2023 यहाँ पर शायद मिस टाइप यहाँ पर दो दो हज़ार बाईस होना चाहिए, जो कि मानसी चौरसिया जी को दिया गया था। तो ये सभी चीज़ें हैं जो रिलेटेड है, तो इसे ध्यान में रखें, आने वाले एग्जामों में आपको यहाँ से प्रश्न देखने को मिल सकते हैं। अब नेक्स्ट जानते हैं इन्फिनिटी सेविंग अकाउंट, जो कि ये एक्सिस बैंक के द्वारा ये लॉन्च किया गया है इन्फिनिटी सेविंग अकाउंट। ये बस ध्यान में रखें, ये घरेलू लेन देन शुल्क आधारित खाता है जिसमें न्यूनतम शेष राशि की कोई भी आवश्यकता नहीं है, मतलब ये फ्री में भी मतलब ये खुल सकता है, इसमें कोई बाउंडेशन नहीं है कि आपको आपके अकाउंट को खोलने के लिए मिनिमम आपको 500, 5000 इतनी राशि रखनी होगी, ये कोई इसमें नहीं लिखा दिया गया है। तो ये एक्सिस बैंक का ये अच्छा पहल है, इसमें काफ़ी सारे लोग इसमें जुड़ेंगे। अब नेक्स्ट जानते हैं अगला जो है चीन का नया मानचित्र ये चीन के द्वारा पेश किया गया है, जिसमें हमारे देश के अरुणाचल प्रदेश, अक्षय चीन का क्षेत्र और ताइवान और विवादित दक्षिण चीन सागर को इसमें शामिल किया गया है। तो ये चीन का ये घटिया हरकत जो बार-बार देखने को मिलता है, इस बार फिर से देखने को मिला है, जो कि ये अरुणाचल प्रदेश और अक्षय चीन को अपने हिस्से में ये दिखा रहा है। तो चलिए अब मैप को देख लेते हैं कि कैसे अपना मैप जो है ये चाइना रिलीज किया है दोस्तों। तो ये हमारा प्यारा देश भारत कुछ यहाँ पर इस तरह करके था और इधर भूटान के बाद यहाँ अरुणाचल प्रदेश, तो इतना सारा देख रहे हैं, यहाँ से यहाँ तक ये अपने मैप में ये इंक्लूड कर दिया है, जो कि ये हमारे देश का ये इंटीग्रल पार्ट है और ये चाइना दिखा रहा है मैप में अपने इलाके का ये एरिया दिखा रहा है। तो ये दिखाने से कुछ नहीं होता है, यहाँ पर रहने से और यहाँ की जो कमान संभालने से ये होती है। तो ये ध्यान में रखें, ये हमारे देश का इंटीग्रल पार्ट है, इसे ना जाने देंगे चाइना के पास। अब नेक्स्ट जानते हैं दोस्तों, अगला जो Current Affairs है जो कि ये अध्याय a homage to our brave soldiers, जो कि ये एक अध्याय है जो कि ये एनसीईआरटी के बुक में ये शामिल किया जाएगा, जो कि ये कक्षा सातवीं की अंग्रेजी पाठ्यक्रम में इसको इंक्लूड किया जाएगा दोस्तों। तो ये ध्यान में रखें, ये अध्याय है a homage to our brave soldier, जिसमें दोस्तों हमारे देश के जो जितने भी जवान हैं जिनकी बलिदानी चली गई है, मतलब जिनकी मृत्यु हो गई है, उन सभी की याद में ये डाला गया है, जिसमें हमारे देश का जो राष्ट्रीय स्मारक के इतिहास के महत्व की अवधारणा को यहाँ पर प्रकाशित करता है, ताकि जो बच्चे होंगे, मतलब जो बच्चे इसको पढ़ेंगे उसमें देशभक्ति की भावना जागृत होगी और अपने देश के प्रति प्रेम की भावना जागृत होगी। इसीलिए ये एनसीईआरटी के द्वारा ये इंक्लूड किया गया है। बस ये चैप्टर का नाम ध्यान में रखें, a homage to our brave soldiers इसका नाम है, ब्रेव सोल्जर्स। अब नेक्स्ट जानते हैं, लघु सिंचाई योजनाओं की रिपोर्ट जारी की गई है, जो कि ये जल शक्ति मंत्रालय के द्वारा ये रिपोर्ट जारी की गई है, जो कि अगर देखा जाए तो ये छठी जनगणना रिपोर्ट है। इसमें देखा जाए तो प्रथम स्थान जो है दिया गया है ये उत्तर प्रदेश को दिया गया है, दूसरे स्थान में महाराष्ट्र को दिया गया है और महाराष्ट्र के बाद में तीसरे स्थान पर कर्नाटका, चौथे स्थान पर तेलंगाना और पांचवें स्थान पर उड़ीसा को दिया गया है। तो ये ध्यान में रखें, लघु सिंचाई योजना की रिपोर्ट ये जारी की गई है जल शक्ति मंत्रालय के द्वारा। अगला है वैश्विक पर्यावरण सुविधा 2023 का जो ये है ये कनाडा के द्वारा ये आयोजित किया जाएगा। इस मतलब 2023 का जो ये वैश्विक पर्यावरण सुविधा जिसको जीईएफ बोला जाता है, और इस साल की जो आयोजन जो है ये सातवीं असेंबली के आयोजन ये कनाडा में ये किया जाएगा, तो ये ध्यान में रखें। और जो 2018 का जो हुआ था ये वियतनाम में इसका आयोजन किया गया था, जो कि ये जलवायु परिवर्तन और उससे कैसे निपटा जाए इन सभी चीज़ों के बारे में ये बात करता है वैश्विक पर्यावरण सुविधा। अब नेक्स्ट जानते हैं अगला जो है सौ रुपये का स्मारक सिक्का ये जारी किया गया है, जो हमारे देश के राष्ट्रपति श्रीमती द्रौपदी मुर्मू जी के द्वारा ये जारी किया गया है, जिसमें दोस्तों एन टी रामाराव की याद में ये मतलब उनकी स्मृति में उनके जन्म शताब्दी वर्ष के अवसर पर ये सिक्का जारी किया गया है, सौ रुपये का सिक्का। और इनका जन्म अगर देखा जाए तो ये 28 मई 1923 में हुआ था और इनकी मृत्यु 18 जनवरी उन्नीस सौ छियानवे में इसकी मृत्यु हो गई थी, जो कि ये उन्नीस सौ बिरासी में तेलुगु देशम पार्टी की स्थापना इनके द्वारा किया गया था। तो ये सभी चीज़ें हैं, ये ध्यान में रखें। और ये जो सौ रुपया का स्मारक सिक्का ये जारी किया गया है, इसको आप खरीद भी सकते हैं ऑनलाइन, जिसका प्राइस रखा गया है तीन हज़ार पाँच सौ रुपया प्रति सिक्का का प्राइस रखा गया है। और अगर आपको अपने घर में सजाना है या किसी को दिखाना है तो ये आप सिक्का खरीद सकते हैं। हालांकि ये सिक्का आपको मार्केट में मतलब ये नहीं चलेगा, मार्केट में ये खरीद बिक्री के लिए इस सिक्के को नहीं बनाया गया है दोस्तों। अब नेक्स्ट जानते हैं अगला जो है हुलोक गिबन जो है, जो कि ये हमारे भारत में ये पाए जाने वाला एकमात्र वानर है जिसको हुलोक गिबन कहा जाता है दोस्तों। और ये हमारे भारत में असम, अरुणाचल प्रदेश, मेघालय और मिजोरम और त्रिपुरा में ये पाया जाता है। तो ये ध्यान में रखें, जो कि इनकी आबादी अभी देखा जाए तो ये काफ़ी घट गई है, तो ये खतरे में है, इनको बचाना चाहिए। मतलब इसको सेव करने के लिए कुछ ना कोई ये योजना वगैरह बनाना चाहिए सरकार को। और ये जो गिबन है ये मांस नहीं खाते हैं, मतलब ये शाकाहारी हुलक गिबन सब हैं। हुलक गिबन का दोस्तों मैंने इसमें पिक्चर ऐड करना मैंने भूल गया, तो आप गूगल में सर्च करके आप देख सकते हैं किस प्रकार का हुलक गिबन दिखता है। अगला है रेमन मैग्सेसे पुरस्कार 2023 का घोषणा मतलब ये किया गया है। और इसमें जो देखा जाए तो हमारे देश के जो रवि कन्नन जी हैं, इनके द्वारा रेमन मैग्सेसे पुरस्कार 2023 का अवार्ड जीता गया है दोस्तों। इसमें दोस्तों चार लोगों को दिया गया है, जिसमें अगर देखा जाए तो ये कौरवी रच्छंद जो कि बांग्लादेश का है, इनको दिया गया है। और यूजेनियो लेमोस जो कि तिमोर लेस्ते की है, इनको दिया गया, मतलब इस यहाँ का है, इनको दिया गया है। और मरियम कोरोनेल फेरर जो कि फिलीपींस की है, इनको दिया गया, मतलब एक महिला को दिया गया है और तीन पुरुषों को दिया गया है इस साल का रेमन मैग्सेसे पुरस्कार, जिसको एशिया का नोबेल पुरस्कार भी कहा जाता है। और ये जो पुरस्कार है ये रवीश कुमार जी को दिया गया था और भी कई भारतीयों को ये दिया गया है पुरस्कार, तो वो आप ध्यान में रखें। और ये जो रवि किन्नन जी जो है ये असम से रिलेटेड, मतलब ये असम के हैं, इसीलिए असम के जो मुख्यमंत्री हैं हिमंत बिस्वा शर्मा जी के द्वारा बधाई दी गई कि आपको रेमन मैग्सेसे पुरस्कार हुआ है। और ये जो है ये कच्छार कैंसर अस्पताल और अनुसंधान केंद्र के ये निदेशक और ऑन्कोलॉजिस्ट हैं रवि कन्नन जी, जिनको ये इस साल का रेमन मैग्सेसे पुरस्कार दिया गया है दोस्तों। ये आप दिख रहे होंगे, यही हैं जो कि एक इंडियन असम ऑन्कोलॉजिस्ट हैं, इन्हीं को दिया गया है। और ये जो विदेशी हैं इन सभी को दिया गया है दोस्तों, तो ये ध्यान में रखें। और इस साल का जो ये रेमन मैग्सेसे पुरस्कार है ये पैंसठवां रेमन मैग्सेसे पुरस्कार दिया गया है। तो ये सभी चीज़ें हैं जो इनसे रिलेटेड है। अब नेक्स्ट जानते हैं अगला जो है doctor V G Patel memorial award 2023 की घोषणा की गई है, जिसमें सत्यजीव मज-, सत्यजीत मजुमदार जी को इस, इस पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। और ये जो है ये Mumbai Tata institute of social sciences के स्कूल ऑफ मैनेजमेंट के लेबर स्टडीज़ के डीन हैं जो ये सत्यजीत मजुमदार जी हैं, और इन्हीं को ये doctor V G Patel memorial award 2023 से सम्मानित किया जा चुका है। तो बस इनका नाम ध्यान में रखें और ये जो अवार्ड जो है ये ध्यान में रखें। अगला जानते हैं railway बोर्ड की नई अध्यक्ष और सीईओ नियुक्त की गई है, जो कि ये जया वर्मा सिन्हा जी को नियुक्त किया गया है। railway बोर्ड की नई अध्यक्ष और सीईओ ये हैं जया वर्मा, जिनको नियुक्त किया गया है। और ये जो है ये अनिल कुमार लाहोटी का ये जगह लेने वाली है, तो ये ध्यान में रखें। और इससे पहले ये जो है railway बोर्ड की ये मतलब ये जो है बनने वाली है पहली महिला जो है ये बनने वाली है अध्यक्ष के रूप में railway बोर्ड की। और इससे पहले विजयालक्ष्मी विश्वनाथन railway बोर्ड की ये पहली महिला सदस्य भी रह चुकी हैं, तो ये ध्यान में रखें। जय वर्मा सिन्हा जो है ये railway बोर्ड की नई अध्यक्ष और पहली अध्यक्ष ये महिला अध्यक्ष बनने वाली है। अगला जानते हैं एंटरप्रेन्योर ऑफ द ईयर 2023 का जो पुरस्कार है ये मनोज बुबना जी को दिया गया है एंटरप्रेन्योर ऑफ द ईयर 2023 का अवार्ड, तो ये ध्यान में रखें। अगला जानते हैं दोस्तों, अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट खेलने वाली पहली ट्रांसजेंडर महिला बनी है जिनका नाम है डेनियल मैकगाहे इनका नाम है, और ये इंटरनेशनल क्रिकेट खेलने वाली पहली ट्रांसजेंडर ये बन चुकी है। और ये जो है क्वालिफाइंग टूर्नामेंट में 4 से लेकर 11 दिसंबर लॉस एंजलिस में ये खेला होगा, जहाँ पर इनके द्वारा खेला जाएगा। अब अगला है दोस्तों उत्केला हवाई अड्डा जो कि ये उड़ीसा में सिचुएटेड है, इसका उद्घाटन किया गया है श्री ज्योतिरादित्य एम सिंधिया के द्वारा इसका उद्घाटन किया गया है दोस्तों। और इसका स्वामित्व जो है इस हवाई अड्डे का स्वामित्व ये उड़ीसा सरकार के पास है, जो कि इसकी लागत लगी थी इकतीस पॉइंट जीरो सात करोड़ रुपए की लागत से इस हवाई अड्डे को बनाया गया है। और इसका रनवे अगर देखा जाए तो ये 917 मीटर तक ये इसका रनवे लंबाई है, जो कि ये हवाई अड्डा अब उड़ीसा में मिलाकर अब टोटल ये 5 हवाई अड्डा उड़ीसा के हो गए हैं, तो ये ध्यान में रखें। ये उड़ीसा के जितने भी पीसीएस एग्जाम हैं उन सभी एग्जामों में आपको ये देखने को मिलेंगे ऐसा क्वेश्चन। अगला है नभमित्र, एक जो है जो कि इसरो के द्वारा ये डिज़ाइन किया गया ये एक प्रकार का उपकरण है जो कि हमारे देव जो कोस्टल इलाके में जो मछुआरे जो होते हैं, समुद्री तट के जो मछुआरे होते हैं, उन सभी की सुरक्षा के लिए ये इसरो के द्वारा ये बनाया गया है, जिसका नाम है नभ मित्र। तो ये बस ध्यान में रखें नभ मित्र क्या है, तो ये एक प्रकार का ये उपकरण है जो कि ये चक्रवात, मौसम, इन सभी से रिलेटेड ये चेतावनी ये देगा, मतलब अलर्ट जारी करेगा ये सभी जो नौकाएं हैं उन सभी को। अगला है असम का सबसे बड़े सबसे लंबे फ्लाईओवर का ये उद्घाटन किया गया है दोस्तों, जो कि ये गुवाहाटी गुवाहाटी में ये सिचुएटेड है, जिसका नाम है नीलाचल फ्लाईओवर, जो कि इसका उद्घाटन 30 अगस्त 2023 को असम के मुख्यमंत्री डॉक्टर हेमंत बिस्व शर्मा जी के द्वारा किया गया है। और ये असम का सबसे लंबा फ्लाईओवर बन चुका है, जिसकी लंबाई अगर देखा जाए तो ये छब्बीस सॉरी टू पॉइंट सिक्स किलोमीटर तक इसकी लंबाई है। और ये जो है मालीगांव से लेके कामाख्या गेट तक ये उतनी लंबाई इसकी है।
और इसमें जो लागत लगी थी ये टोटल 420.75 करोड़ रुपए की लागत से इस फ्लाईओवर को बनाया गया है और इसकी आधारशिला 2020 में ही रखी गई थी और अब जाके ये कंप्लीट हुआ है, जिसका उद्घाटन किया गया है। ये आपको कुछ इस प्रकार का दिख रहा है फ्लाईओवर, जो कि जिसका नाम है नीलाचल फ्लाईओवर और ये असम का सबसे लंबा फ्लाईओवर बन चुका है। तो यहाँ से प्रश्न देखने को मिल सकते हैं। अगला है मुख्यमंत्री कन्या सुमंगला योजना, जो है ये उत्तर प्रदेश का ये योजना है, जिसमें उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के द्वारा वित्तीय वर्ष 2024-25 में इसकी मतलब जो योजना राशि है इसको बढ़ा के पंद्रह हज़ार से बढ़ा के पच्चीस हज़ार रुपये ये करने की घोषणा योगी आदित्यनाथ जी के द्वारा ये किया गया है, जिसमें यह योजना जो है ये राज्य की बेटियों को उनके सपनों को पूरा करने में मदद करती है और इसमें वित्तीय सहायता प्रदान की जाती है ताकि ये जो राज्य की बेटियां हैं वो अपनी पढ़ाई लिखाई जारी रख सके और ये जो पैसा ये दिया जा रहा है वो अच्छे कामों में वो अपना विकास के लिए वो उसका यूज कर सके। और इसमें जो है दोस्तों इस योजना में बेटी के जन्म लेते ही माता-पिता के खाते में पाँच हज़ार रुपये ट्रांसफ़र कर दिए जाएंगे, ऐसा इसमें प्रावधान किया गया है। अगला है जो कि ये भी एक योजना है जिसका नाम है गृह लक्ष्मी योजना, जो कि ये कर्नाटक सरकार के द्वारा ये शुरू किया गया है और ये भी महिलाओं को सशक्त करने के लिए ये गृह लक्ष्मी योजना का आरंभ किया गया है, जिसमें दोस्तों प्रत्येक माह दो हज़ार रुपये ये सहायता राशि दिया जाएगा, जिसमें जो घर का जो मतलब कोई महिला मुखिया है जो अपने घर का लालन पालन कर रही है उन सभी के लिए ये दिया जाएगा, जिसमें दोस्तों सत्रह हज़ार पाँच सौ करोड़ रुपये का इसमें मतलब आवंटन किया गया है। इतना रुपये ये बांटा जाएगा गृह लक्ष्मी योजना के तहत कर्नाटक सरकार के द्वारा। तो बस इतना ध्यान में रखें कि गृह लक्ष्मी योजना किस राज्य में ये इम्प्लीमेंट किया गया है, तो ये कर्नाटक राज्य में इम्प्लीमेंट किया गया है। नेक्स्ट है, अगला है फाइनेंस इंडस्ट्री डेवलपमेंट काउंसिल के अध्यक्ष के रूप में मतलब नए अध्यक्ष नियुक्त किए गए हैं, जिनका नाम है उमेश रेवनकर जी को नियुक्त किया गया है एफ I D C के नए अध्यक्ष के रूप में, और ये हैं उमेश रेवनकर जी, जिनको हाल ही में नियुक्त किया गया है। अगला है दोस्तों जियोग्राफिकल इंडिकेशन टैग दिया गया है, जो कि ये असम के चौकुआ चावल को दिया गया है, जिसको मैजिक राइस भी कहा जाता है, और इसी को दिया गया है GI tag, geographical indication tag इसको दिया गया है, जो कि ये जो चावल है ये असम के अहोम राजवंश का एक अनोखा और स्वास्थ्यवर्धक भोजन के रूप में इसका यूज किया जाता था, और इसको अभी हाल ही में जीआई टैग दिया गया है। मतलब अब इसका जो है वैल्यू बढ़ गया है, अब इसकी जो अपनी ब्रांडिंग जो है दोस्तों ये जीआई टैग से ये बेचा जाएगा।
अगला है ग्लोबल इंडिया आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस 2023 का ये आयोजन किया जाएगा, जो कि ये इलेक्ट्रॉनिक्स और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय के द्वारा अक्टूबर 2023 में इसका आयोजन किया जाएगा, जो कि ये पहले संस्करण का ये आयोजन किया जा रहा है। और इस सम्मेलन में संचालन समिति की अध्यक्षता जो है ये केंद्र राज्य मंत्री राजीव चंद्रशेखर जी के द्वारा किया जाएगा। तो ये ध्यान में रखें, ग्लोबल इंडिया आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस 2023 का आयोजन ये इलेक्ट्रॉनिक्स और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय के द्वारा किया जा रहा है। अगला है जो कि ये कुछ इंपॉर्टेंट डेज हैं, उन सभी को भी जानना काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि यहाँ से भी प्रश्न देखने को मिलते हैं। तो जो विश्व संस्कृत दिवस जो है ये इस साल 31 अगस्त को ये मनाया गया विश्व संस्कृत दिवस। और ये जो संस्कृत दिवस है ये हिंदू महीने के श्रावण जो कि जुलाई या फिर अगस्त महीने को आता है उसकी पूर्णिमा पूर्णिमा के दिन ये मनाया जाता है। तो इस साल का जो है दोस्तों ये 31 अगस्त को पड़ा, इसीलिए ये 31 अगस्त इस साल मनाया जाएगा। हो सकता है नेक्स्ट साल कुछ और दिन पड़े तो वो आप ध्यान में रखें। और इसका जो पहला जो मनाया गया था पहला विश्व संस्कृत दिवस ये उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी में मनाया गया था। और इसमें अगर देखा जाए तो संस्कृत को दो भागों में विभाजित किया गया है, जैसे कि एक वैदिक संस्कृत हो गया और दूसरा शास्त्रीय संस्कृत। और वैदिक संस्कृत के अंतर्गत क्या क्या आते हैं, ऋग्वेद आता है, उपनिषद आता है और पुराण, ये सभी चीज़ें आते हैं। तो दोस्तों ये जो संस्कृत है ये हमारे देश का ये प्राचीन भाषा है, जिसको बढ़ावा देने के लिए और इसके इसको कंजर्व रखने के लिए ये मनाया जाता है विश्व संस्कृत दिवस। नेक्स्ट है राष्ट्रीय खेल दिवस, और ये प्रत्येक साल हमारे देश में 29 अगस्त को ये मनाया जाता है राष्ट्रीय खेल दिवस। और ये जो दिवस है ये हॉकी के दिग्गज मेजर ध्यानचंद सिंह की जयंती के उपलक्ष्य में ये मनाया जाता है, जो कि अगर देखा जाए पहला राष्ट्रीय खेल दिवस तो ये 29 अगस्त 2012 को मनाया गया था और इस साल जो ये बारहवीं वर्षगांठ के रूप में ये मनाया जा रहा है 2023 का जो राष्ट्रीय खेल दिवस है। और इस साल की जो विषय रखा गया है ये sports are an enabler to an in inclusive inclusive and fit society, ये 2023 का ये विषय रखा गया। ये इंग्लिश वर्ड थोड़ा ये हिंदी में लिखा गया इसलिए थोड़ा प्रोनाउंसिएशन में ये दिक्कत आ रही है, तो ये एक बार फिर से बता देते हैं, sports are an enabler to an inclusive and fit society, ये 2023 का ये विषय रखा गया है। तो ये था दोस्तों जो कुछ इम्पोर्टेंट डे हैं जिनको हाल ही में मनाया गया। अब नेक्स्ट जानते हैं अगला जो कि है ये ऐतिहासिक स्थल से रिलेटेड कुछ पॉइंट्स हैं, ऐतिहासिक स्थल, ऐतिहासिक गुफा, उनको भी जानना काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि वहाँ से भी आपको काफ़ी एग्जामों में प्रश्न देखने को मिलते हैं। तो चलिए जानते हैं जो पीतलखोरा जो गुफा है ये भारत के महाराष्ट्र के पश्चिमी घाट की सतमाला श्रृंखला में ये सिचुएटेड है, जो कि ये प्राचीन बौद्ध स्थल इसको मतलब यहाँ पर प्राचीन बौद्ध स्थल ये माना जाता है। वहाँ पर बौद्ध भिक्षु लोग यहाँ रहा करते थे पीतलखोरा गुफा में, जो कि ये गुफा जो है दोस्तों ये विभिन्न प्रकार के बेसाल्ट चट्टानों को काट कर ये बनाया गया है। ये कुछ इस तरह का पीतलखोरा जो है ये पीतलखोरा गुफा ये आपको देखने को मिलेगी। अगला है जिसका नाम है भानगढ़ किला, जो कि ये राजस्थान के जयपुर जिले से लगभग 80 किलोमीटर के दूर अलवर जिले में ये भानगढ़ का किला ये सिचुएटेड है। और इसमें जो है कुछ मंदिरों को देखने को यहाँ पर मिलती है, जैसे कि भगवान सोमेश्वर का मंदिर यहाँ पर सिचुएटेड है, गोपीनाथ मंदिर, मंगला देवी मंदिर और केशव राय का मंदिर यहाँ पर देखने को मिलता है। तो चलिए जानते हैं भानगढ़ का किला किस तरह देखती दिखता है। तो ये आपको दिख रहा होगा भानगढ़ का किला। अगला है दौलताबाद का किला, जो कि ये इसे देवगिरी के नाम से भी इसको जाना जाता है। और ये दोस्तों महाराष्ट्र के औरंगाबाद के पास देवगिरी गांव में ये सिचुएटेड है दौलताबाद का किला। और यह जो किला है ये यादव राजवंश की राजधानी थी कुछ समय पहले, उसके बाद मतलब दोस्तों दिल्ली सल्तनत की राजधानी बनी, उसके बाद अहमदनगर सल्तनत की द्वितीय राजधानी के रूप में ये दौलताबाद किला को ये अपनाया गया था। और इस किले का अगर निर्माण देखा जाए, मतलब ये देखा जाए तो ये ग्यारह सौ सत्तासी ईस्वी में यादव राजवंश द्वारा ये किला बनाया गया था। तो ये सभी चीज़ें जो दौलताबाद किला से ये रिलेटेड है। चलिए जानते हैं किस तरह दिखता है दौलताबाद का किला। ये आपको दिख रहा होगा दौलताबाद का किला। यहाँ पर टूरिस्ट लोग घूम रहे हैं, देख रहे हैं, आप भी जाएं देखने के लिए। नेक्स्ट है बोरा गुफाएं, जो कि ये आंध्र प्रदेश में अल्लूरी सीतारामराजू जिले में ये सिचुएटेड है बोरा गुफाएं। और इसमें देखा जाए तो लगभग 400 सीढ़ियाँ इसके नीचे उतरती है, जो कि ये प्राकृतिक का ये अनुपम then है, मतलब ये अपने आप ये प्राकृतिक रूप से ये बना है बोरा की गुफाएं, जो कि अगर देखा जाए तो ये गोस्थनी नदी के प्रवाह के परिणाम स्वरूप ये गुफा का निर्माण हुआ है दोस्तों। तो ये ध्यान में रखें, ये आंध्र प्रदेश के अल्लूरी सीताराम राजू जिले में ये सिचुएटेड है। ये कुछ इस तरह का ये गुफा देखने को मिलता है। अगला है नाहरगढ़ का किला, जो कि ये 1734 ईस्वी में महाराजा सवाई जयसिंह द्वितीय के द्वारा जयपुर में इसको बनवाया गया था, नाहरगढ़ का किला। और ये जो किला है ये जयपुर में अरावली पर्वतमाला के किनारे पर ये स्थित है। तो चलिए देखते हैं कि नाहरगढ़ का किला किस प्रकार दिखता है। ये आपको दिख रहा होगा नाहरगढ़ का किला, जो काफ़ी एकदम सुंदरता इसमें देखने को मिलती है।
अब दोस्तों कुछ जो हाल ही में जिनका निधन हो गया है, जो प्रमुख व्यक्तित्व हैं, जो अब हमारे बीच अब नहीं रहे, उन सभी को भी जानना काफ़ी ज़रूरी है। तो चलिए जानते हैं। ये हैं जिनका नाम है अनुभवी, मतलब ये अनुभवी हिंदी फिल्म और गीतकार हैं जिनका नाम है देव कोहली, जिनका हाल ही में निधन हो गया और ये 80 वर्ष की आयु में ये इनका निधन हो गया है। और इनके द्वारा दोस्तों मैंने प्यार किया, Baazigar, Judwaa two, Musafir, shoot out at Lokhandwala and taxi number 911 सहित 100 से अधिक फिल्मों में इनके द्वारा गीत गाए गए हैं, जो अब हमारे बीच अब नहीं रहे। नेक्स्ट व्यक्तित्व हैं जो कि ये एक अभिनेत्री हैं अर्लिन सार्किन का, जो कि 67 वर्ष की आयु में इनका निधन हो गया दोस्तों। और ये जो है ये उन्नीस सौ बानवे में बैटमैन द एनिमेटेड सीरीज में ये अपनी मतलब ध्वनि आवाज़ इनके द्वारा दिया गया है। इस जो मूवी है इसकी मूवी में इनका आवाज़ देखने को मिलता है। नेक्स्ट है अगले जो व्यक्तित्व हैं जो कि ये एक कवि साहित्यकार जिनका नाम है जयंत महापात्रा, इनका निधन हो गया। ये हैं जयंत महापात्रा जो अब हमारे बीच नहीं रहे। और ये जो है दोस्तों अंग्रेजी कविता के लिए साहित्यिक अकादमी पुरस्कार जीतने वाले पहले भारतीय कवि थे जो अब नहीं रहे। और इनको 2009 में पद्मश्री पुरस्कार, 2015 में मतलब इस पुरस्कार को इनके द्वारा लौटा दिया गया था भारत सरकार के पास, तो ये ध्यान में रखें। अगला व्यक्ति हैं जो कि ये श्री दरबार साहिब के पूर्व प्रमुख जिनका नाम है ग्रंथी जगतार सिंह, इनका हाल ही में निधन हो गया है। तो ये था दोस्तों पूरे वीक का जो भी Current Affairs बन सकते हैं उन सभी चीज़ों को मैंने इसमें इंक्लूड कर दिया है। तो वीडियो कैसा लगा दोस्तों? अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें अपने दोस्तों के बीच, उन्हें भी बताएं ताकि उन्हें भी कुछ फ़ायदा इसमें मिल सके, और अपना वैल्यूएबल कमेंट ज़रूर करें। और जो लोग अभी तक इस चैनल को Subscribe नहीं किए हो वो ज़रूर से ज़रूर Subscribe करके बेल आइकन ज़रूर दबाएं ताकि आपको रेगुलर अपडेट इस चैनल के थ्रू मिलती रहे दोस्तों। तो थैंक यू दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।